हेलो दोस्तों, Hindi horror stories YouTube channel में आपका स्वागत है। ये कहानी मेरी एक सब्सक्राइबर ने भेजी है। मैं उनका नाम नहीं बता सकता क्योंकि नाम बताने के लिए उन्होंने मना किया है। आगे की कहानी बिल्कुल वैसे ही बताऊंगा जैसी मुझे मिली है। तो हेडफोन्स लगाइए और मज़ा लीजिए। तो कहानी ऐसी है कि मेरी नानी कानपुर में रहती हैं। उनका वहाँ दो मंजिला घर है और वो घर बहुत ही पुराना है, अंग्रेज़ों के ज़माने का। और उनके घर में बहुत अजीब अजीब सी चीज़ें होती रहती हैं, जैसे कि हमेशा रात में ऊपर छत पर पत्थर लुढ़कने की आवाज़ें आती हैं और रोज़ सुबह तीन बजे कोई बर्तन धोता है और आंगन को साफ करता है झाड़ू से। आवाज़ें बिल्कुल साफ साफ आती हैं, लेकिन कुछ दिखता नहीं है। बहुत बार घर के लोगों ने पूरी रात जाग कर भी देखा, लेकिन कुछ नहीं दिखा, सिर्फ आवाज़ें आती हैं। एक बार घर में सबको छत पर किसी के कूदने की आवाज़ें आने लगी। सबने जल्दी से छत पर जाकर देखा तो वहां कोई भी नहीं था, लेकिन नीचे आवाज़ें आ रही थी। कभी-कभी रात में लोगों के चढ़ने उतरने की आवाज़ें आती, जैसे कोई नीचे से ऊपर जा रहा है या ऊपर से नीचे आ रहा है। मम्मी को बाद में पता चला कि वहां जिन्नात का राज था। ऐसा बताते हैं कि घर के नीचे कोई खजाना दबा हुआ है और किसी को उसके बारे में पता ना चले, इसीलिए वो जिन्नात उसकी रखवाली करते हैं। एक बार इन सब आवाज़ों से परेशान होकर नानी जी को मेहंदीपुर के बालाजी जाना पड़ा। उनके साथ उनकी एक बहन भी साथ गई थी, जो कि आंखों से अंधी थी, उनको कुछ दिखाई नहीं देता था। जब वो दोनों होटल में थे तो नानी जी की बहन ने उनको गिलास खींच के मारा और कहा कि तुम यहाँ क्यों आई हो, हमने तुम्हारा क्या नुकसान किया है, हमने तो हमेशा तुम्हारे बच्चों की रक्षा ही की है। जब भी वो छत पे खेलते हैं हम हमेशा उनका ध्यान रखते हैं कि वो गिरे नहीं, उनको चोट ना लगे। हम हमेशा उन पर नजर रखते हैं और तुम हमें यहां बंधवाने के लिए आई हो। इतना बोल के उनकी बहन बेहोश हो गई। तब नानी को पता चला कि वो लोग कौन हैं। वो जिन थे और उनका रूटीन रात में शुरू होता था और सबके सो जाने के बाद उनका दिन शुरू होता था। इसीलिए उन लोगों को रात में वो अजीब अजीब आवाज़ें भी सुनाई देती थी।
मेरी नानी बालाजी से वापस आ गई। आवाज आना बाद में भी जारी रहा, लेकिन उन्होंने कभी किसी का नुकसान नहीं किया। कभी हमारे पूर्वजों के जमाने में एक नौकरानी को उस खजाने के बारे में पता चल गया था, इसीलिए उन्होंने उसको मार दिया। तो ये सब चीजें बुरी नहीं होती जब तक कि हम उनको परेशान ना करें। वो हमको इशारा भी करती हैं सावधान रहने के लिए, लेकिन कई बार हम उनके इशारे समझ नहीं पाते। इंसानों को जितना हो सके इन चीजों से दूर ही रहना चाहिए। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। ये बात सच है कि कई बार ये चीजें हमको दूर जाने का इशारा करती हैं। जैसे मैंने अपने पिछले जिन वाले वीडियो की एक कहानी में बताया था कि जब वो लोग उस घर में आए थे तो आए दिन उनके घर का सामान घर के बाहर रखा हुआ मिलता था। शायद उस घर में रहने वाला जिन उनको इशारे इशारे में बता रहा था कि इस घर में तुम्हारी जगह नहीं है और तुम यहां से चले जाओ, लेकिन वो लोग उसके इशारे को समझ नहीं पाए और अपनी जान गंवा बैठे। इस तरह के इशारे समझना हम लोगों के लिए बहुत जरूरी है। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ मेरा फेसबुक पेज और ग्रुप भी जरूर ज्वाइन करें। बहुत जल्द आऊंगा कुछ और सच्ची daravani kahaniya लेकर। अभी के लिए गुड बाय।